जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आपका The Stock Regiment में। मैं हूँ मेजर माधव। आज हम बात करेंगे Nifty एंड Bank Nifty के मूव के बारे में, साथ ही कुछ स्टॉक्स देखेंगे from a selling point of view. चलिए शुरू करते हैं Nifty के साथ। Nifty में हमने कल ही डिस्कस किया था कि लास्ट वीक का मूव कैसा रहा था। अब कुछ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊँगा मैं, जिससे कि हम आगे का मूव ट्रैक कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं इसको। So very important price action के मूव्स हैं। देखिए, जो हमने एक मोमेंटम कैप्चर किया था that was along this trend line. जब इस ट्रेंड लाइन को तोड़ा था वहाँ पे हमने ये मोमेंटम कैप्चर किया था। ठीक उसी तरह से अभी अगर आप देखें, एक डाउन ट्रेंड से रिवर्सल अभी अभी दिया है यहाँ पर Nifty ने। दो तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है दैट कल अगर गैप अप खुलता है you will see sharp selling, because यहाँ से जिन जिन लोगों ने इसको बाई किया होगा उनको एक काफी अच्छा प्रॉफिट मिल रहा होगा। एंड इस लेवल पे जब ये प्रॉफिट बुक करना शुरू करेंगे, आप उम्मीद कर सकते हैं कि इसके क्लोजिंग के लेवल तक आपको एक नीचे सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। दूसरी चीज, अब आप यहाँ पर ट्रेड करने के लिए इसकी एक ट्रेंड लाइन बना लें एंड ट्रेंड लाइन के साथ देखें किस तरह से अब ये Nifty मूव कर रहा है। अगर आपको कल दोबारा एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिलता है, मान लीजिए फ्लैट खुलता है या थोड़ा सा गैप डाउन खुलता है एंड एक कंटिन्यूएशन मिलता है आपको सेलिंग प्रेशर का, तो मैं ये सजेस्ट करूँगा कि ट्रेंड लाइन को मार्क करके चलें। ये जो ट्रेंड लाइन बनी हुई है, इसी ट्रेंड लाइन को मार्क करके चलें, आपको पता चलेगा कि ट्रेड किस तरह से मूव कर रहा है। जो मैंने ट्रेंड लाइन मार्क करी है, इट इज क्वाइट क्लियर, आपको बहुत ही अच्छे से दिख रहा होगा कि किस तरह से ट्रेंड मूव करता हुआ आ रहा है। एंड इसी ट्रेंड लाइन के साथ बार-बार Nifty रेजिस्टेंस बनाता हुआ आ रहा है। तो अगर ये नीचे निकलता है तो this is the trend line that it will follow. तो इसी ट्रेंड लाइन के साथ आप ट्रेड कर सकते हैं। सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस में कैसे ट्रेड करना है मैंने आपको एक वीडियो में बताया है, आप उसको देख सकते हैं। मैं link end of the video में डाल दूँगा। यही अगर आप Bank Nifty में देखें तो similar kind of a setup, बिल्कुल वैसा ही एक डाउन ट्रेंड पे आया है एंड एक अपवर्ड ब्रेकआउट दिया है इसने। आ, हम उम्मीद कर रहे थे कि एक 35,000 के ऊपर का क्लोजिंग लेवल हमें मिल जाए, बट कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि लगातार 35,000 पे अपना सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बनाता हुआ नीचे ही आ रहा है। तो यहाँ से हमें इसको कैसे ट्रेड करना चाहिए? Similar kind of a setup, एक ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके यहाँ से आपको ये ऊपर एक ट्रेंड रिवर्सल दिखा रहा है। बट इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि ये जो ट्रेंड रिवर्सल आपको यहाँ पर मिला है ये सस्टेन होना चाहिए, यानी कि ये यहाँ पर और कंटिन्यू करता हुआ एक हायर हाइस बनाता हुआ ऊपर जाना चाहिए।
अगर ये आपको हायर हाइज बनाता हुआ ऊपर जाता है, प्लीज इसी के साथ अपनी ट्रेंड लाइन मार्क कीजिएगा। एंड जब भी आपको एक अप ट्रेंड मिलता है, ट्रेंड लाइन बॉटम लेके बनाइए, बॉटम्स को जोड़ के बनाइए, सो you will know कि ये ट्रेंड जहाँ भी तोड़ता है that is the point of your exit. यहाँ पर आप अपना एग्जिट मार्क कर सकते हैं। सिमिलरली जैसे हमने Nifty में डिस्कस किया, क्योंकि ट्रेंड अभी भी डाउन ट्रेंड ही है एंड हमें काफी एक शॉर्ट स्पैन मिला है रिवर्सल का, बायर्स यहाँ पर अपनी पोजीशन बना के बैठे हैं बट सेलिंग प्रेशर अभी खत्म नहीं हुआ है, तो बायर्स अपनी पोजीशंस जल्दी एग्जिट करना चाहेंगे क्योंकि ट्रेंड रिवर्सल जब तक नहीं होता है बायर्स अपनी पोजीशंस होल्ड नहीं करेंगे। तो प्राइस एक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखें तो यहाँ से सेलिंग प्रेशर काफी जल्दी बन सकता है, तो ट्रेंड देख के ट्रेड कीजिएगा। Still it is not a confirmation कि अभी भी अप ट्रेंड में मार्केट चल रही है, because continuously हम देख रहे हैं बार बार एक लेवल 35,000 का टेस्ट करके मार्केट नीचे आई है। तो we should wait for a trend reversal. Sure shot आपको जब ट्रेंड रिवर्सल मिलेगा उसी तरह से चलिएगा। जैसा कि मैंने पहले भी बताया है, please support and resistance mark करके चलिए। बहुत ही एविडेंट है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंसेस क्योंकि Nifty एंड Bank Nifty दोनों ही एक कंसिस्टेंट मूवमेंट दे रहे हैं, तो अपनी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंसेस उसी हिसाब से मार्क कीजिए। जो जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, स्विंग्स पे आप अपने सपोर्ट्स एंड रेजिस्टेंसेस मार्क कीजिए एंड जब उस लेवल पे आ जाता है तो आप अपना सेलिंग या बाइंग पोजीशंस बना सकते हैं। तो ये था bank and Bank Nifty and Nifty का एनालिसिस। कुछ स्टॉक्स देखते हैं फॉर सेलिंग। तो मैं आज आपके लिए अदानी लेकर आया हूं and this is also going to be analyse with price action. तो प्राइस एक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से हम इसको समझेंगे और देखेंगे। तो अदानी के दो स्टॉक्स हैं, दोनों similar kind of a setup में हैं। आप देखिए इस लेवल पे अदानी का फॉल शुरू हुआ था, तो this is AdaniEnt Ports. तो AdaniEnt Ports का जब शार्प फॉल होना शुरू हुआ, similar kind of a scenario हमें पहले भी मिला था। तो आप ये बीच में ग्रीन कैंडल देख सकते हैं, यहाँ पर कुछ एक बायर्स एक्यूमुलेट हुए, बट then अगले दिन गैप अप खुलने के बाद दोबारा एक सेलिंग प्रेशर बना। तो इसको प्राइस एक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से समझने की कोशिश कीजिए। यहाँ पर जहाँ पर ये दोबारा इसने एक ग्रीन कैंडल बनाई है, यहाँ पर दोबारा बायर्स आके एक्यूमुलेट हुए होंगे, राइट। तो इस लेवल से अगर आपको गैप अप खुल जाता है, this is the best scenario for selling, क्योंकि जितने लोगों ने अपनी पोजीशंस होल्ड करी होगी इस पूरे के पूरे फॉल में, वो वेट कर रहे होंगे कि कब ये गैप अप खुलेगा या कब एक ग्रीन सिनेरियो हमें देखने को मिलेगा एंड हम एग्जिट करेंगे। सो, जो जो लोग इस लेवल्स पे, इस लेवल्स पे, इस लेवल्स पे अपनी पोजीशंस बना के बैठे होंगे for a very good momentum, उनको जब ये फॉल देखने को मिला होगा तो अब वो कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट करने की कोशिश करेंगे। तो ये फॉल लगातार क्योंकि नीचे चला गया था, यहाँ जब एक ग्रीन कैंडल बन रही है तो आप देख सकते हैं कि जो सपोर्ट लेवल्स है वहाँ पर लोग एग्जिट करना अब शुरू कर देंगे। तो it is a very very good scenario जहाँ पर आप अपने स्टॉक को सेलिंग के लिए कंसिडर कर सकते हैं। कल प्राइस एक्शन देख के इसमें ट्रेड लीजिएगा। अगर ये आपको गैप अप मिल जाता है, it is a perfect scenario for a selling. Similarly यही सिनेरियो बन रहा है आपका अदानी एंटरप्राइज में भी, बिकॉज लगातार सेलिंग प्रेशर के बाद एक आपको बहुत बड़ी ग्रीन कैंडल यहाँ पर देखने को मिल रही है, तो यहाँ पर बायर्स ट्रैप हो जाएंगे and then selling will continue. तो इस सेलिंग को जब आप कंटिन्यू होता हुआ देखेंगे, वहां पर आप अपनी एक सेल साइड पे पोजीशन बना सकते हैं एंड इस मोमेंटम को कैप्चर कर सकते हैं। देखिए हॉल्ट अभी भी नहीं हुआ है because a sharp fall and a sharp rise. यहाँ पर प्राइस एक्शन जैसे आप समझेंगे, हमेशा जब प्राइस ऊपर भी जाता है तो दोबारा रीटेस्ट करता है and then it continues. Similarly जब फॉल हो रहा है तब भी आप इसी प्राइस एक्शन की लर्निंग को लेकर चलें, गिरा फिर दोबारा ऊपर बढ़ा, दोबारा गिरा है एंड एक बड़ी ग्रीन कैंडल बनाई है। नाउ यू अंडरस्टैंड कि यहाँ से कैसे आपको एक सेलिंग का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो आज के लिए इतना ही था फ्रेंड्स। वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए, comment, share and subscribe. Thank you so much. जय हिंद।